मद्धे परदेश के धार जिले में इन दिनों अवैय शराब का परिवेहन करने वालों पर बाड़ सी आ गई है रोज लागों रुपे की अवैय शराब का परिवेहन बड़ी ही शातिर तरीके से किया जा रहा है तो वहीं पुलिस से भी इन शातिरों को बच पाना संभव नहीं हो पा रहा है कहते हैं ना कि पुलिस के हाथ भी बहुत लंबे है जिससे बच पाना मुश्किल ही नहीं बलकि नाम्म्किन भी है आपको बता दे कि धार के सादलपूर पूलिस ने चेकिंग के दोराने एक ट्रक को पकड़ा है जिसमें लाखों रुपे की अवैश्राब ग्राम छोटा नागदा से इंदोर की तरफ ले जाई जा रही थी जिसमें गोवा विस्की की सैकड़ो पेटी भरी हुई थी सादलपूर थाना प्रभारी पवन सिंगल ने बताया कि एक ट्रक टेजगती से जा रहा था जिसको लेकर आशंका हुई और उसका पीछा किया गया और पकड़ लिया उसके बाद ट्रक को थाने पर ले जाया गया जिसमें 790 पेटी अवेशरा पाई गई जिसकी कीमत लगबग 50 लाख उर्पे है ड्राइवर को गिरफतार कर 34 दो का केस बनाया गया है पुलिस ने मामले की गहनता से जाच कर रही अवेशरा परिवन हो रहा है उस अधार पे चुकि वो ट्रक काफी तेजगती से जा रहा था तो हमने सबसे पहले सूचना दी है हंडेट डायरी गो जो हमारे थाने से संबन दी थे जो लेवड़ के पहले फ्री दे वो लोग तैयार थे उसको पकड़ने के लिए जैसी उनने पकड़ने का प्रियास किया तो उसमें ड्रावर कूट के उसमें से भाग गया और शेतों में भागने लगा पीछे से हमारी टीम थी उनसे हमने घराबंदी करके पकड़ा उसको टर्क को तो उसमें 790 पेटी गोवा विस्की की थी जिसे हमने जब्त किया है और धारा चोतीस दो में जब्त किया है रादे शाम यादव रोपी उसको गरभतार किया तो कितने के दसरावों के सरी लगव पचास लाद के असपास की पुरी है शराब और तन को इसके खलाब भी हम राजसाथ की कारवई करके खलाब करना है शराब कहां से आ रहती है यह शराब जो अभी प्रात्मियों की इन्वेस्टिकेशन में हमको पता चला है कि नागदा से यह लोड हो थी और इंदोर कितने लोगी आरपी बनाएंगे से अभी तो एक आरपी बनाएंगे से इन्वेस्टिकेशन में जी इसके नामाएंगे उसली कारवई शराब जाब जाब जाएंगे एसे ही लेटेस को पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाल